हेलो फ्रेंड, तो स्वागत है आपका हमारे तीसरे पार्ट में। तो आज हम सीखते हैं एमएस ऑफिस में page layout, ठीक है। तो आज देखते हैं page layout के बारे में सीखेंगे क्या होता है page layout के अंदर, ठीक है। तो हम यहाँ पे अपना एमएस ऑफिस ऑन करते हैं, msword, ये आ गया हमारा msword, ठीक है। इसको हमने ओपन किया, इसमें देखते हैं page layout, ठीक है। तो page layout के अंदर मर्ज, मार्जिन्स, ठीक है। मार्जिन क्या होता है? मार्जिन ये जो खाली जगह पड़ी है ये, ये हमारा मार्जिन कहते हैं इसे, ठीक है। क्या कहते हैं? मार्जिन, ठीक है। तो मार्जिन के अंदर जाएंगे तो देखो पहले तो हम यहाँ पे अपना डाटा डालते हैं, आपको पता होगा ये वाला हम फार्मूला यूज़ करते हैं हर बार, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डाटा आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम छोटा करते हैं। तो अब देखते हैं मार्जिन्स यहाँ पे आए तो देखो नॉर्मल, तो ये जो चल रहा है हमारा अभी डाटा नॉर्मल में चल रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो तो इसमें देखो डाटा हमारा फैल गया, ठीक है। इस पे किया तो देखो डाटा हमारा थोड़ा पास में आ गया, ठीक है। तो इसमें से हम कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। वर्ड किया तो देखो ये डाटा बिल्कुल पास में आ गया, ठीक है। तो इसमें हम नॉर्मल का यूज़ करते हैं जो पहले हमारा चल रहा था, ठीक है। इतना समझे। रोटेशन देखते हैं हम, इसमें क्या होता है, ये हमारा पोर्ट्रेट होता है कि लैंडस्केप होता है, तो इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। तो लैंडस्केप में देखो पेज हमारा लेटा हुआ हो जाता है और पोर्ट्रेट में खड़ा हुआ हो जाता है, ठीक है। देखो हम आपको पेज पूरा दिखाएं छोटा करके तो आपको समझ में आएगा। तो देखो ये पेज हमारा भी जो है किसमें है, ये पोर्ट्रेट में, ठीक, क्योंकि खड़ा हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं इसके अंदर लैंडस्केप, तो लैंडस्केप लेटा हुआ है, देखो लेटा हुआ है, तो लैंडस्केप में लगा सकते हैं अगर, या पोर्ट्रेट में करना है, जैसा आप वर्क करना चाह रहे हो लैंडस्केप में पोर्ट्रेट में, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हो, ठीक है। साइज, अब देखते हैं साइज, तो यहाँ से पेज साइज देखते हैं। इसके अंदर जाएंगे, लेटर होता है, लीगल होता है, ए फोर होता है, तो यहाँ पे काफ़ी सारे होते हैं। तो इसमें से आप कौन सा रखना चाह रहे हो। जब भी फोर पेज रखो तो आप हमेशा ए फोर का यूज़ करो, क्योंकि ज़्यादातर हमारा पेज जो होता है ए फोर पे वर्क करता है, ठीक है। अब देखते हैं कॉलम्स। कॉलम्स क्या होता है, पहले इस डाटा को हम कॉपी करते हैं, तो सेलेक्ट ऑल की पता है आपको, कंट्रोल ए, ठीक है। कंट्रोल ए कंट्रोल सी से कॉपी होता है, कंट्रोल we से पेस्ट करना है हमें इसे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं काफ़ी सारा अपना डाटा पेस्ट कर लिया, ठीक है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे दिखता है हमें कॉलम्स का ऑप्शन, ठीक है। इसके अंदर जाएंगे, यहाँ पे टू कॉलम्स, ये डाटा दो को हमारे कितने कॉलम्स हैं, टू कॉलम्स हैं।
अब आता है यहाँ पे थ्री कॉलम्स। अगर हमें डाटा को थ्री कॉलम्स से रखना है तो थ्री कॉलम्स रख सकते हैं। जैसे आपने कभी भी न्यूज़पेपर तो देखा ही होगा, तो उसमें आप थ्री कॉलम्स डाटा लगाना चाह रहे हो तो ऐसे थ्री कॉलम्स का डाटा क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। इतना ही समझे, इसको हम बंद करते हैं। यहाँ हमारे काफ़ी सारा डाटा एक्स्ट्रा है तो इसको हम इरेज करते हैं, ठीक है। तो हमारा काफ़ी डाटा पूरा डाटा चला गया था, इतना ही आपको समझ में वैसे, ठीक है। अब देखते हैं पेज ब्रेक क्या होता है। इसको थोड़ा और हम इरेज कर ले रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं पेज ब्रेक। ब्रेक्स क्या होता है, आपने ये इंसर्ट के ऑप्शन में भी सीखा होगा पेज ब्रेक, ठीक है। ये हमारा page layout के अंदर भी है, ठीक है। तो जैसे कि हमें बताया था उस टाइम पे, अगर ये दो पैराग्राफ हैं, ठीक है, ये पैराग्राफ है नीचे के, आप इनको अगले पेज पर रखना चाह रहे हो तो यहाँ पे कर्सर रखो, ठीक है, बिल्कुल एंड में पेज ब्रेक पे जाओ, इसमें से पेज इस पर क्लिक कर दो, तो देखो हमारा डाटा आ गया उसी नेक्स्ट पेज पे। तो हम इसे वापस ले जाना चाह रहे हो तो क्या करेंगे, जस्ट टू के पास कर्सर रखो, बैक स्पेस का यूज़ करो, देखो आ गए ऊपर, ठीक है, ये रहता है। तो इसमें से आप कोई सा भी यूज़ करते हो, कॉलम्स में करना है, टेक्स्ट रैपिंग करना है, नेक्स्ट पेज, कॉन्टेंट्स, तो आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Line numbering, line numbers, countings, तो यहाँ पे देखो कितने काउंट्स हैं हमारे, हमारे कितने के डाटा टाइप है, थर्टीन, फोर्टीन या फिफ्टीन का हम लिखना चाह रहे हैं। अगर नहीं लिखना है तो क्या करो, यहाँ पे क्या रखो, बैक स्पेस कर दो, फोर्टीन के पास भी रखो, तो देखो हमारे यहाँ से नंबरिंग चले गए। अगर एंटर करोगे तो नंबरिंग हमारी आएगी। यहाँ यहाँ पे हम कुछ टाइप करते हैं तो देखो आ गए हमारे, ठीक है। तो ऐसे नंबरिंग आती जाएगी, ठीक है। अगर हटाना है तो क्या करो, लाइन नंबर पे जाओ, नॉन कर दो तो हट जाएगी, ठीक है। देखते हैं हाई वेरिएशन, जैसे इस पे आने के बाद ऑटोमेटिक करें तो देखो इसमें कुछ चेंजेस नहीं हो रहा है। तो देखो चलिए इसको हम इरेज करके दोबारा से टाइप करते हैं। तो मैं दोबारा से टाइप किया। अब जाते हैं हाई वेरिएशन के अंदर। अब देखो यहाँ पे कहाँ पे थे, हम्म, ऑटोमेटिक। तो देखो जैसे ये लिखा है गैलरीज, गैलरीज के अंदर टिक लगा है। अगर आप कभी नोट बुक या किसी में टाइप कर रहे हो तो आप भूल जाते हो डाटा, ठीक है। जैसे कोई डाटा छूट गया आपका तो आप वहाँ पे माइनस का सिंबल करके आई ई एस लगा सकते हो, ऐसा आपने किया भी होगा नोट में, ठीक है। तो इसका बस यही यूज़ रहता है कि पता लगाने के लिए रहता है कि अगर माइनस है तो इसके आगे कुछ डाटा हमारा है अभी, ठीक है। ये रहता है, वो अपने आप कन्वर्ट कर लेगा, ठीक है, हमें ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। जैसे देखो ये हो गया, ठीक है, पिक्चर्स था, ठीक है। तो इसमें देखो हमें सब जगह दिख जाएगा, तो ठीक है, ये रहता है। अब ऐसा हम नॉन कर देते हैं तो अपनी जगह आ जाएगा, ठीक है।
अब देखते हैं इंडेंट। इंडेंट आपने होम के ऑप्शन भी सीखा होगा, कौन सा वाला था, डिक्रीज इंडेंट और कौन सा था इंक्रीज इंडेंट, ठीक है। तो इंडेंट देखो देखते हैं, जैसे यहाँ पे रखा, हमें बताया था कि ऊपर वाला करेंगे तो देखो डाटा उस साइड हमारा पूरा जाएगा, ठीक है। तो देखो इससे हम वापस आ रहे हैं नीचे वाले से, राइट वाला करेंगे तो देखो इससे डाटा हमारा कुछ हो रहा है, आपको दिख रहा है, तो डाटा एडजस्ट हो रहा है, ठीक है। देखो जगह उतने के अंदर आते जा रहा है डाटा, ठीक है, और इससे वापस जाएगा। तो इससे हम अपना कम ज़्यादा कितना भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे इतना, ठीक है। बिफोर और आफ्टर क्या होता है, जैसे ये देखो जगह कम ज़्यादा करनी है, देखो इस पर करेंगे तो देखो ऊपर से डाटा हमारा नीचे आ रहा है, ठीक है, ऊपर से क्या डाटा हमारा नीचे आ रहा है, ठीक है। तो इसे हम नॉर्मल रखते हैं अपना। और आफ्टर करेंगे, जैसे आफ्टर तो इनकी बीच की दूरी होगी, ठीक है, कितनी दूरी करना है वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहता है, इतना है समझे, ठीक है। अब देखते हैं position, wrap text, bring to front, send to back क्या होता है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले चलते हैं हम इंसर्ट पे। इंसर्ट से एक पिक्चर शेप्स उठाएंगे हमने, जैसे कि ये शेप्स क्रिएट किया, ठीक है, ठीक है। अब चलते हैं लेआउट पे। तो देखो ऑप्शन ये है हाइड हो, अनहाइड हो गए हैं। तो पहले क्या हाइड थे ये हमारे ऑप्शन, अब अनहाइड हो गए हैं, क्या हो गए हैं, अनहाइड, ठीक है। पोजीशन पे जाएंगे तो देखो यहाँ से हम पोजीशन सेट कर सकते हैं। जैसे हमें डाटा को अपनी पोजीशन में रखना है तो देखो ऐसे पोजीशन में रख सकते हैं और इतनी जगह हमारी छूट जाएगी। अगर हम पोजीशन नहीं लगाते तो हमारा डाटा क्या छुप रहा था, ठीक है। तो अगर डाटा को नहीं छुपाना चाह रहे हो तो हम पोजीशन का यूज़ कर सकते हैं अपना, ठीक है, ये रहता है। तो इतना है, हम किसी भी पोजीशन में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इतना है समझे। अब देखते हैं bring to front, send to wrap text जो क्या होता है। अगर आपका ये शेप चल रहा है जो page layout पे भी, page layout के अंदर इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करेंगे, ठीक है, ये रहता है। अगर आपका जो शेप है कहीं मूव नहीं कर रहा है तो आप वर्ब टेक्स्ट का यूज़ कर सकते हो। आपने पिक्चर में भी ऐसे किया होगा, जब आपकी पिक्चर कहीं मूव नहीं होती है तो आप किसका यूज़ करते हो, वर्ब टेक्स्ट का, ठीक है। इसके अंदर जाके आप टाइट या इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट का यूज़ कर सकते हो, वन या टू दोनों में से कोई का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो हम तो इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट लिया, ठीक है, इतना है समझे। अब देखते हैं bring forward, send to back, bring forward. तो पहले देखेंगे send to back. Send to back से समझ में आएगा। तो सेंड टू बैक से क्या जो शेप बना है ये शेप आप पीछे ले जाना चाह रहे हो, जो टेक्स्ट है वो आप ऊपर रखना चाह रहे हो, ठीक है।
तो सेंड टू बैक के अंदर जाइए, सेंड बिहाइंड टेक्स्ट लिखा है, ठीक है, इस पर क्लिक कीजिए तो देखो हमारा शेप पीछे चला गया और टेक्स्ट जो है हमारा ऊपर आ गया, ठीक है। अभी ये क्या करना है आपको, टेक्स्ट पीछे भेजना है और शेप्स को ऊपर लाना है, ठीक है। तो ब्रिंग फॉरवर्ड करेंगे, bring in front of text, ठीक, इस पर क्लिक करेंगे तो देखो आ गया वो अपनी जगह, ठीक है, ये रहता है, इतना है समझे, ठीक है। सिलेक्ट पैनल, इस पर जाएंगे तो इससे आप देखो ये कितने शेप्स में उस शेप को हाइड कर सकते हो, ठीक है। आपने पिक्चर में भी किया होगा, पिछले पार्ट में जाकर देखना इंसर्ट का ऑप्शन पे, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। इस पर क्लिक किया तो देखो, ठीक है। अलाइनमेंट, किस अलाइनमेंट में रखना, ठीक है, किस अलाइनमेंट में इसको रखना, देखो सेंटर राइट, ठीक है, तो किस अलाइनमेंट में हम इसे रख रहे हैं, टॉप, ठीक है। तो इस किसी भी अलाइनमेंट में इसका यूज़ कर सकते हैं। ग्रुप का ऑप्शन क्या होता है, तो ग्रुप का ऑप्शन देखने के लिए सबसे पहले हम दो शेप्स रखेंगे, इसी का हम कॉपी करते हैं, ठीक है। तो इसी का हमने कॉपी करके रखा, तो देखो इन दोनों को सिलेक्ट करना है, ठीक है। कंट्रोल साथ क्लिक करूँ तो, तो ग्रुप का ऑप्शन हमारे आ गए, ठीक है। इसका यूज़ क्या होता है, जैसे आप इसकी एक पिक्चर क्रिएट करना चाह रहे हो, ठीक है, एक ही साथ अगर किसी एक शेप के साथ कुछ भी करें तो दूसरे के साथ भी कुछ हो, तो ग्रुप पे जाएंगे, ग्रुप कर देंगे, तो देखो हो गए। तो देखो अब मतलब कि एक हमारी पिक्चर की तरह हो, रेडी हो गई है, ठीक है। तो हम यहाँ से अब कुछ भी क्रिएट, ग्रुप में आप कोई सी भी शेप्स, कितनी भी शेप्स करके सिलेक्ट करके बना सकते हो, ठीक है। हटाना है तो इसमें अनग्रुप का ऑप्शन होगा, इस पर कर देंगे तो ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। पर पहले आपको सिलेक्ट करना होगा तभी ऑप्शन आपको अनहाइड दिखेगा, वरना हाइड ही रहेगा, ठीक है। रोटेट क्या रहता है, रोटेट देखो आपको ऐसे समझ में आएगा, ठीक है। ऐसे किया हमने, रोटेट पे आएंगे तो यहाँ से आप रोटेट कर सकते हो, ठीक है। तो क्या ये हमारा रोटेट हो रहा है, ठीक है। तो हम किसी भी डायरेक्शन में इसको रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। इतना आया आपको समझ में, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। जय हिंद, जय भारत।